Hi guys, welcome back. इस video में मैं आपको बताऊंगा किसी भी iPhone की Original और Fake Display में फ़र्क कैसे जान सकते हो आप। अगर दोस्तों आप सेकंड हैंड iPhone परचेज़ करने जा रहे हो सो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप धोखा खा जाओ Original और डुप्लीकेट Display में। सो काफ़ी लोग ये कहेंगे कि जिस Display में ट्रू टोन होगा वो Display Original है। सो दोस्तों अगर आप भी ये सोचते हो तो आप गलत हो, क्योंकि ऐसा नहीं है, क्योंकि हम डुप्लीकेट Display पे भी ट्रू टोन मैसेज या ट्रू टोन फंक्शन कॉपी कर सकते हैं। बहुत इजी है, दस सेकंड लगते हैं इसको कॉपी करने के लिए। सो स्टार्ट करता हूँ मैं इस video को कि आपको बेस्ट पॉइंट्स आपको बताऊँगा। सो सबसे पहले गाइज़ अगर आ, छोड़ दो ट्रू टोन वाली सारी चीज़ों को, आपको जाना है सेटिंग्स में और अबाउट सेक्शन में देखो। सेटिंग्स में जाओ, जनरल सेक्शन में और अबाउट में चलते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो पार्ट्स एंड सर्विस हिस्ट्री लिखा हुआ है। सो जो जो पार्ट आपका चेंज हुआ है ना iPhone में, वो आपको यहाँ शो होगा। सो सबसे पहले पार्ट्स एंड सर्विस हिस्ट्री में आप देखो बैटरी मेरे को शो हो रही है। सो यहाँ बैटरी के केस में मेरे को इंपॉर्टेंट बैटरी मैसेज शो हो रहा है कि your iPhone's battery health is significantly degraded, contact the Apple service provider so that you can upgrade your battery health. So अभी गाइस बैटरी जो है ना मेरी ड्रॉप हो चुकी है हेल्थ। अब मैं Display की बात करूं, सो अगर आपके फ़ोन में जो Display है वो डुप्लीकेट होगी तो आपको अबाउट फ़ोन में यहाँ पार्ट्स में Display का मैसेज शो होगा, इंपॉर्टेंट display message या unable to verify that part. So अगर आपका वो मैसेज आ रहा है इसका मतलब आपके फ़ोन की Display डुप्लीकेट है। ये जो ये जो चीज़ है ना वो लेटेस्ट आईफोन्स के ऊपर ही होगी, जैसे iPhone XR से जो ऊपर वाले हैं ना, XR भी इंक्लूडेड है उनमें। सो आप इन चीज़ों को I would say कि पॉइंट आउट कर सकते हो। और ट्रू टोन हम कॉपी कर सकते हैं डुप्लीकेट Display में भी। सो, इस मैसेज को रिमूव करने के लिए आईसी चेंज करना पड़ता है और वो आईसी भी मतलब ये वो जो मैसेज है ना unable to verify the part, वो भी डिलीट किया जा सकता है। सो Original Display आपको कलर से पता चलेगा कि कैसे इसके कलर्स हैं और डुप्लीकेट Display में डिफरेंस क्या है। सो, दोस्तों आपको ना मैसेज देखना है, ट्रू टोन देखनी है और कलर्स देखनी है कि Original वाले हैं या डुप्लीकेट वाले हैं। सो, आपको डिफरेंस जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब आपको काइंड ऑफ बारीकी से चेक करना पड़ेगा कि आपके फ़ोन की Display Original है या डुप्लीकेट है। सो this was the video, कैसी लगी do let me in the comment section. Thanks for watching, thank you so much.